नमस्कार दोस्तों, PK Rohilla study point यूट्यूब channel पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Computer teacher MCQ सीरीज का भाग बारहवां भाग है। इस वीडियो में आपके सामने लेकर आए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज चल रही है, जल्दी से आप इसको ज्वाइन करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और पिछले भी सीरीज यदि आपने नहीं देखी है तो आप यहाँ Playlist में जाके देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और Computer Teacher के लिए और कंप्यूटर से रिलेटेड सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आज का, मॉनिटर में कितने अक्षर व लाइन समाई होती है? यानी जो मॉनिटर होता है उसमें कितने अक्षर, जैसे मॉनिटर है, कोई भी मॉनिटर हो सकता है, उसमें हम कितने अक्षर लिख सकते हैं, एक लाइन में कितने अक्षर लिख सकते हैं और अधिकतम उसमें कितनी लाइन होती है। तो इसका ऑप्शन आपके सामने है, बयासी अक्षर पच्चीस लाइन, अस्सी अक्षर पच्चीस लाइन, पिचासी अक्षर अट्ठाईस लाइन या अस्सी अक्षर और चौबीस लाइन। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बयासी अक्षर और पच्चीस लाइन। यानी जो स्क्रीन है उसमें बयासी अक्षर लिखे जा सकते हैं। कितने कैरेक्टर लिखे जा सकते हैं? बयासी। और इस प्रकार से कितनी लाइन होती है उसमें? पच्चीस लाइन अधिकतम होती है। तो यदि आपको कुल कैरेक्टर भी पूछ सकता है कि टोटल कितने कैरेक्टर लिखे जा सकते हैं एक लाइन में नहीं, पूरी स्क्रीन पर आपको पूछ सकता है, तो बयासी इंटू पच्चीस हो जाएगा, बयासी इंटू पच्चीस। तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, ई ई प्रोम का पूरा नाम क्या है? ई ई प्रोम आप यहाँ देख सकते हो, ई ई प्रोम का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रिकली, पहले ई का होता है इलेक्ट्रिकली, दूसरे का होता है erasable, electrically erasable programmable read only memory. ROM का आप जानते हो रीड ओनली मेमोरी। तो यहाँ डबल ई प्रोम का पूरा नाम पूछा है तो उसका राइट आंसर ये पहला ऑप्शन हो जाएगा, electrically erasable programmable read only memory. Next question है, बाय डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट कौन से मोड में प्रिंट होता है? यानी स्वतः है, कोई भी डॉक्यूमेंट है वह स्वतः कौन से मोड में होता है? लैंडस्केप में, पोर्ट्रेट में, प्रिंट प्रीव्यू में या पेज सेटअप में? तो यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट की बात हो रही है, तो बाय डिफ़ॉल्ट यानी ऑटोमेटिकली स्वतः कोई भी डॉक्यूमेंट है वो पोर्ट्रेट मोड में होता है। कौन से मोड में होता है? पोर्ट्रेट में। ये जो डॉक्यूमेंट है उसके मोड के दो मोड हो सकते हैं, एक तो लैंडस्केप हो सकता है या पोर्ट्रेट हो सकता है। जब हम सामान्यतः बाय डिफ़ॉल्ट पोर्ट्रेट मोड में होता है यानी सीधे पेज में होता है, यदि हम उसको आधे पेज में लिखना चाहें, सूचनाओं को करना चाहें, प्रिंट लेना चाहें, तो उसको हम लैंडस्केप मोड में कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल हमारा जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है वो होता है पोर्ट्रेट मोड में होता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, MSEXCEL में फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम क्या होता है? MSEXCEL की जो फाइल है उसका डिफ़ॉल्ट नाम क्या होता है? वर्कबुक, वर्कशीट, एक्सेल शीट या एक्सेल एस एक्स। तो यहाँ ध्यान देना आपको, इसका एक्सटेंशन नहीं पूछा है, कई बच्चे इस पर टिक कर देंगे, ये एक्सटेंशन नहीं पूछा है, एक्सटेंशन एक्सेल एस एक्स होता है, लेकिन ये फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम पूछा है। तो फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम है वो वर्कबुक होता है। 2003 में एक्सेल 2003 में वर्कबुक था और आजकल 2007 से और जो आगे की जो एडिशन है इसमें बुक लिखाता है। डिफ़ॉल्ट नाम क्या आता है? बुक। बुक वन आता है, बुक टू, बुक थ्री, इस प्रकार से। तो डिफ़ॉल्ट नेम है वो बुक आता है, पहले वर्कबुक आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत है। कंप्यूटर है उसके कार्य करने का सिद्धांत कौन सा है? इनपुट है, आउटपुट है, प्रोसेस है या एल्गोरिथम है। तो कंप्यूटर कार्य करने का जो सिद्धांत है, जो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? प्रोसेस, प्रोसेस के सिद्धांत पर कार्य करता है, प्रोसेस करता है। इसका मुख्य कार्य प्रोसेस करना ही है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा प्रोसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विशेष टास्क को करने के लिए, किसी भी विशेष टास्क को यानी कोई भी विशेष जो भी कार्य है उसको करने के लिए किसी अन्य की के साथ कौन सी की प्रयुक्त की जाती है, यानी अन्य कुंजी, कुंजी के साथ कौन सी कुंजी, कौन से बटन का, कौन सी की का प्रयोग किया जाता है, फंक्शन की, एरो की, स्पेस की या कंट्रोल की। तो विशेष कार्य करने के लिए अन्य कुंजी के संयोजन के लिए, अन्य कुंजी के संयोजन के लिए हमें ये कंट्रोल की काम में आती है। कौन सी की आती है? कंट्रोल की। सी टी आर एल जो कीबोर्ड पे लिखाता है कंट्रोल की होती है। इस कंट्रोल की का प्रयोग अन्य कुंजी के साथ, अन्य की के साथ करने से विशेष टास्क को परफॉर्म किया जा सकता है, जैसे control plus A select all करने के लिए, कंट्रोल बी बोल्ड करने के लिए, इस प्रकार से विशेष कार्य हम कर सकते हैं। तो कुंजियों का संयोजन है वो कंट्रोल के साथ किया जाता है। नेक्स्ट, कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन को, कंप्यूटर पर जो इंफॉर्मेशन होती है उसको कौन, कौन से रूप में स्टोर किया जाता है? एनालॉग रूप में, डिजिटल डाटा में, मॉडेम डाटा में या व्हाट्स डाटा में। तो कंप्यूटर पर जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जो भी सूचनाएं हैं, उसको स्टोर हम डिजिटल डाटा के रूप में या डिजिटल फॉर्म में स्टोर करते हैं। आप सभी जानते हैं आधुनिक जो कंप्यूटर है वो डिजिटल कंप्यूटर है और डिजिटल जो कंप्यूटर है वो डिजिट पर कार्य करते हैं। और डिजिट कौन सी होती है? जीरो और एक, जिसको हम बाइनरी डिजिट भी कहते हैं, जीरो और एक होती है। तो जो भी डाटा है वो डिजिटल फॉर्म में स्टोर किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देखो, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर है बिना प्रोग्रामिंग का मैकेनिकल कंप्यूटर है? बिना प्रोग्रामिंग का, जिसमें प्रोग्रामिंग नहीं की हुई है और मैकेनिकल कंप्यूटर है, बिना प्रोग्रामिंग का मैकेनिकल कंप्यूटर है। जेड वन, जेड ग्यारह, वाई वन, ए ग्यारह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेड वन। जेड वन जो कंप्यूटर है वो बिना प्रोग्रामिंग का और मैकेनिकल कंप्यूटर है, और आप इसको याद कर लिए अच्छे प्रकार से, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सा कॉमर्शियल कंप्यूटर है, यानी इनमें से कौन सा है ना कॉमर्शियल यानी व्यवसायिक कंप्यूटर कौन सा है इनमें से? मार्क फर्स्ट, इनिएक, एडसेक, यूनिवेक। पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि जितने भी कंप्यूटर यहाँ ऑप्शन में दिए गए हैं ये सभी पहली पीढ़ी के कंप्यूटर हैं। कौन सी पीढ़ी के है? पहली पीढ़ी के कंप्यूटर है। उसके बाद आगे मैं आपको बता देना चाहूँगा कि कॉमर्शियल जो कंप्यूटर है वो है यहाँ पे यूनिवेक। यूनिवेक कौन सा कंप्यूटर है? कॉमर्शियल कंप्यूटर है। यूनिवेक का पूरा नाम है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, याद रखना यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। जो इनिएक है, इनिएक का जो पूरा नाम होता है electronic numerical integrator and calculator. फिर से आप सुन लो, electronic numerical integrator and calculator, यह होता है इनिएक का पूरा नाम। एडसेक का यदि हम करें तो electronic discrete storage automatic computer, ठीक है ना। दोबारा सुन लो, electronic discrete storage automatic computer, ये एडसेक का होता है। यूनिवेक का मैंने बता दिया, यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर इसका नाम होता है। तो जो कॉमर्शियल कंप्यूटर है वो होता है यूनिवेक। नेक्स्ट बात करते हैं अगला प्रश्न की, चौथी पीढ़ी कंप्यूटर का मुख्य पुर्जा क्या है? जो चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर है उसका मुख्य कंपोनेंट क्या है? माइक्रो प्रोसेसर, ट्रांजिस्टर, आईसी या वाल्व। तो जो चौथी पीढ़ी की फोर्थ जनरेशन की जो कंप्यूटर है, फोर्थ जनरेशन के, उनमें माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? माइक्रो प्रोसेसर का। आप सभी जानते हो जो प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर है, प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटर है उनमें वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया था। किसका इस्तेमाल किया गया था? वैक्यूम ट्यूब का, ठीक है। और जो दूसरी पीढ़ी थी उसमें ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया, और जो तीसरी पीढ़ी है उसमें आईसी का प्रयोग किया गया, और जो चौथी पीढ़ी है, चौथी पीढ़ी कंप्यूटर में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया गया, जिसको वी एल एस आई भी कहते हैं, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन भी कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ब्लिंकिंग पॉइंट जो टेक्स्ट में आपकी पोजीशन दर्शाता है उसे क्या कहते हैं? यानी जब हम टेक्स्ट टाइप करते हैं उस समय टेक्स्ट टाइप करते समय जिस स्थान पर हम टाइप कर रहे हैं उसकी पोजीशन दर्शाने के लिए ये एक ब्लिंकिंग पॉइंट करता हुआ, यानी ब्लिंकिंग करता हुआ एक आकृति आती है ब्लिंक करती हुई, उसको हम क्या कहते हैं? ब्लिंकर कहते हैं, कर्सर कहते हैं, कॉजर कहते हैं या पॉइंटर कहते हैं। तो जब हम टेक्स्ट को टाइप करते हैं उस समय जो स्थिति दर्शाता है, पोजीशन दर्शाता है, उसको हम कर्सर कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्सर। जहाँ पे कर्सर होता है उसी स्थान पर टेक्स्ट टाइप होता है, तो वो कर्सर कहलाता है। क्या कहलाता है? कर्सर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैटेलाइट लिंक किस फ्रीक्वेंसी का उपयोग करता है? जो सैटेलाइट लिंक है वो कौन सी फ्रीक्वेंसी का उपयोग करता है? इनमें से आप ऑप्शन आपके सामने है, चार से आठ मेगा हर्ट्स या चार से आठ हर्ट्स या चार से आठ किलो हर्ट्स या चार से बारह मेगा हर्ट्स। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा चार से बारह मेगा हर्ट्स। मेगा हर्ट्स को हम एम एच जेड के रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं। तो चार से बारह मेगा हर्ट्स है, इस फ्रीक्वेंसी का प्रयोग सैटेलाइट द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, माइक्रो कंप्यूटर को कहते हैं। माइक्रो कंप्यूटर को हम इनमें से क्या कह सकते हैं? Computer on wheel, computer on a chip, computer on a ship या कंप्यूटर ऑन व्हील। तो जो माइक्रो कंप्यूटर है, आप सभी जानते हो माइक्रो कंप्यूटर है वो कंप्यूटर ऑन ए चिप कहलाते हैं, कंप्यूटर ऑन ए चिप कहलाते हैं। क्योंकि क्यों कहलाते हैं? एक छोटी सी चिप पर बने होते हैं जिसको माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। तो ये कंप्यूटर ऑन ए चिप भी इनको कहते हैं।
अगला जो प्रश्न है, बाइनेक क्या है? BINAC, B I N A C, देख सकते हो आप बाइनेक क्या है। तो आप देख सकते हो कंप्यूटर की भाषा है, हार्डवेयर डिवाइस है, एक सुपर कंप्यूटर का नाम है या बाइनरी ऑटोमेटिक कंप्यूटर है। तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन है एक बाइनरी ऑटोमेटिक कंप्यूटर। बाइनेक क्या है? एक ऑटोमेटिक कंप्यूटर है, इसका पूरा नाम है binary automatic computer. Binary automatic computer इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, विश्व में प्रथम एनालॉग कंप्यूटर के निर्माता कौन थी? यानी विश्व में प्रथम एनालॉग कंप्यूटर, पहला जो एनालॉग कंप्यूटर है वो किसके द्वारा बनाया गया था? तो हम यहाँ बात कर लेते हैं रोबोकॉप, साइबोर्ग, इलेक्ट्रॉर्ग या रोबोर्ग। तो यहाँ आप देख सकते हैं प्रथम एनालॉग जो कंप्यूटर है वो साइबोर्ग के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? साइबोर्ग। याद रखना है प्रथम एनालॉग कंप्यूटर के जो निर्माता है वो होते हैं साइबोर्ग। और ये आपको मैं बता देता हूँ कंप्यूटर के जो प्रकार है कार्य के आधार पर एनालॉग कंप्यूटर है एक, तो एक डिजिटल कंप्यूटर होता है, एक डिजिटल होता है और एक होता है हाइब्रिड। ये कौन सा होता है? हाइब्रिड होता है, हाइब्रिड। एनालॉग कंप्यूटर जो जो भौतिक इकाइयाँ है, ताप, दाब, गति, इन पर कार्य करता है एनालॉग कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर है ये डिजिट पर कार्य करता है जीरो और एक पर। और हाइब्रिड जो कंप्यूटर है ये इन दोनों के मिश्रण होता है, इन दोनों का, इन दोनों के सिद्धांतों पर ही कार्य करता है। हाइब्रिड इन दोनों का संयोजन होता है हाइब्रिड कंप्यूटर। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने एक पॉकेट वैकल्पिक कंप्यूटर का निर्माण किया, उसका नाम है, यानी इंडियन इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने एक कंप्यूटर वैकल्पिक कंप्यूटर का निर्माण किया, उसका नाम क्या है? मॉनिटर, सुपरनोवा, सिमुलेटर या सिम्यूटर। तो उसका नाम उन्होंने मॉनिटर नाम दिया है। क्या नाम दिया है? मॉनिटर। नेक्स्ट है प्रमुख मेमोरी खालिस्तान के समन्वय से कार्य करती है, यानी जो प्रमुख मेमोरी है, प्रमुख मेमोरी कौन सी होती है? रैम होती है। कौन सी होती है? रैम। प्रमुख मेमोरी होती है रैम, ठीक है ना। तो ये किसके समन्वय से कार्य करती है? किसके समन्वय से? Special work card, RAM, CPU, Intel. तो यहाँ रैम ऑप्शन भी आप देख सकते हो, लेकिन समन्वय किसके समन्वय से कार्य करती है? सीपीयू के समन्वय से कार्य करती है। प्रमुख मेमोरी कौन सी होती है? रैम होती है। और किसके समन्वय से कार्य करती है ये यहाँ पे पूछा गया है, तो सीपीयू के समन्वय से कार्य करती है। जब सीपीयू उसको कोऑर्डिनेट करता है तब वो कार्य करती है। अगला प्रश्न है प्रथम माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटेल 4004। जो पहला माइक्रो प्रोसेसर है वो है इंटेल 4004, ये पहला माइक्रो प्रोसेसर। तो यहाँ आप समझ गए प्रथम माइक्रो प्रोसेसर है इंटेल 4004 है। और यदि प्रश्न आ जाए माइक्रो प्रोसेसर आधारित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है, यानी माइक्रो प्रोसेसर पे बना हुआ पहला कंप्यूटर कौन सा है, तो वो है एल्टेयर कंप्यूटर। कौन सा है? Altair, A L T A I R, ये एल्टेयर कंप्यूटर का नाम है। ये माइक्रो प्रोसेसर आधारित पहला कंप्यूटर है, यानी माइक्रो प्रोसेसर से बना हुआ पहला कंप्यूटर था एल्टेयर, ठीक है ना। और पहला माइक्रो प्रोसेसर है इंटेल चार हज़ार चार, और एल्टेयर है ये पहला कंप्यूटर है माइक्रो प्रोसेसर आधारित पहला कंप्यूटर। और इसमें कौन से माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया गया था इस कंप्यूटर में, तो वो किया गया था इंटेल आठ हज़ार आठ का। इसका किया गया था इंटेल आठ हज़ार आठ का इसका प्रयोग किया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, वीडियो का पूरा नाम क्या है? VDU, visual display unit, vision discode unit, visual demand unit या विजुअल डिफेक्ट यूनिट। तो वीडियो है, इसका पूरा नाम होता है visual display unit, visual display unit, ये है वीडियो का पूरा नाम। मॉनिटर को ही कहते हैं वीडियो, किसको कहते हैं? मॉनिटर, जो डिस्प्ले यूनिट है मॉनिटर, इसी का दूसरा नाम है विजुअल डिस्प्ले यूनिट वीडियो। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कमांड को कैरी आउट करने का प्रोसेस क्या है? कोई भी कमांड है उसको कैरी आउट करने का प्रोसेस क्या होता है? वो होता है एग्जीक्यूटिंग। क्या कहलाता है? एग्जीक्यूटिंग कहलाता है। नेक्स्ट है, किस कमांड का प्रयोग ग्राफिक्स को हटाने के लिए किया जाता है? ध्यान देना, किस कमांड का प्रयोग ग्राफिक्स को हटाने के लिए किया जाता है, उसके बाद सूचना को क्लिपबोर्ड पर स्टोर किया जाता है। कहाँ पर स्टोर करते हैं? क्लिपबोर्ड पर, ताकि उसे पेस्ट किया जा सके। यानी सूचना है वो एक ही स्थान से तो हट जाएगी और उसके बाद वो क्लिपबोर्ड में स्टोर हो जाती है ताकि उसे हम दूसरे स्थान पर पेस्ट कर सकें। चाप है, कट है, क्लिप है, काट है, तो ये हो जाएगा कट। सूचनाओं को एक ही स्थान से हम हटाते हैं तो हम कट का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल अक्स इसका शॉर्टकट होता है कट का, कंट्रोल प्लस अक्स इसका शॉर्टकट है। कट करते हैं, कट करने से वो सामग्री है, वो सूचना है, वो क्लिपबोर्ड पर स्टोर हो जाती है। क्लिपबोर्ड एक अस्थायी मेमोरी होती है। जब भी हम किसी सूचना को कट या कॉपी करते हैं, याद रखना, कट करते हैं या कॉपी करते हैं, तो वो क्लिपबोर्ड में स्टोर हो जाती है। और क्लिपबोर्ड में स्टोर होने का मतलब है कि हम उसको किसी दूसरे स्थान पर पेस्ट कर सकते हैं। पेस्ट करने का शॉर्टकट होता है control plus V, control V से हम पेस्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से सूचना को एक स्थान से कट करके यदि हम दूसरे स्थान पर पेस्ट करें तो उसके लिए हम कट का प्रयोग करेंगे। यदि वो सूचना उसी स्थान पर भी रहे और दूसरे स्थान पर भी उसकी कॉपी तैयार करनी हो, प्रतिलिपि करनी हो, तब हम कॉपी का प्रयोग करते हैं, कॉपी पेस्ट का प्रयोग करते हैं उस समय। नेक्स्ट प्रश्न है, सेविंग का प्रोसेस है, यानी सेविंग किसका प्रोसेस है? किसी डॉक्यूमेंट को मेमोरी से स्टोरेज मीडिया में कॉपी करना, किसी डॉक्यूमेंट के एग्जिस्टिंग कंटेंट में परिवर्तन करना, किसी डॉक्यूमेंट के अपीयरेंस या ओवर डॉक्यूमेंट लुक को बदलना, या उपरोक्त सभी। तो सेविंग का जो प्रोसेस होता है वो किसी भी डॉक्यूमेंट को मेमोरी से स्टोरेज मीडियम में कॉपी करना, जो स्टोरेज का मीडियम है, स्टोरेज माध्यम है, संग्रहण का जो माध्यम है, उसमें कॉपी करना ही सेविंग कहलाता है। वो प्रोसेस क्या कहलाती है? सेविंग कहलाती है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा टेक्स्ट, ड्राइंग और फोटो के इमेज को डिजिटल रूप में ट्रांस करेगा, ट्रांसलेट कर देगा? ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, यूपीपीसीएल 2020 में भी आया हुआ है। ये कोई भी टेक्स्ट है, ड्राइंग है, इमेज है, उसको डिजिटल रूप में कौन ट्रांसलेट करेगा? डिजिटाइजर, मोडेम, स्कैनर या कीबोर्ड। तो कीबोर्ड ये कार्य नहीं करता, आप सभी जानते हो, कीबोर्ड तो केवल टाइप करने का काम आता है। मोडेम भी नहीं आएगा, डिजिटाइजर भी नहीं आएगा। राइट आंसर हो जाएगा स्कैनर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्कैनर इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्कैनर क्या करता है? किसी भी टेक्स्ट को, ड्राइंग को, ग्राफिक्स को एक डिजिटल रूप में उपलब्ध करा देता है, स्कैन करके वो डिजिटल रूप में ट्रांसलेट कर देता है। अगला प्रश्न है, किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट की बैकग्राउंड, ये भी इसी एग्जाम में आया हुआ है यूपीसीएल 2020 में। किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट की बैकग्राउंड कैसी होती है? हमेशा सफ़ेद रंग की होती है, ऑप्शन मेन्यू में फ्री सेलेक्ट किए गए रंगों में होती है, सारे डॉक्यूमेंट के लिए हमेशा एक ही होती है, ये आपकी पसंद की किसी भी रंग की हो सकती है। तो बिल्कुल सही है, किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट का जो बैकग्राउंड है वो आपके पसंद की किसी भी रंग की हो सकती है। तो ऑप्शन राइट ये हो जाएगा कि पसंद की किसी भी रंग की हो सकती है। जो भी डॉक्यूमेंट का बैकग्राउंड है वो अपने पसंद का कुछ भी कर सकती है। हाँ, यदि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पूछता, यहाँ प्रश्न में यदि बाय डिफ़ॉल्ट पूछता कि बाय डिफ़ॉल्ट रूप से, स्वतः रूप से, ऑटोमेटिक रूप से बैकग्राउंड कैसा होता है, तो ऑटोमेटिक तो सफ़ेद रंग का होता है। आप सभी जानते हो जो बैकग्राउंड है डॉक्यूमेंट का वो हमेशा सफ़ेद रंग का होता है और जो टेक्स्ट का कलर है वो हमेशा ब्लैक होता है, बाय डिफ़ॉल्ट बोला है। लेकिन वर्ड डॉक्यूमेंट जो बैकग्राउंड है उसको हम चेंज भी कर सकते हैं, तो ये आपके पसंद के किसी भी रंग का हो सकता है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के लिए इतने ही प्रश्न है। आप वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।